Welcome back dear subscribers. तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ capcut में dark effect video colour grading कैसे आप कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना, मैं आपको बहुत ही आसानी से dark video colour grading सिखाऊंगा। तो चलिए अब हम अपने वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो colour grading हम capcut ऐप में करने वाले हैं। तो अगर आपके पास एक capcut ऐप नहीं है तो इसके बारे में जानने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो। और आपको पता होगा capcut को यूज करने से पहले हमें किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ता है। तो मेरे पास सुपर वीपीएन है, सो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ एंड कनेक्ट के ऊपर क्लिक करके कनेक्ट कर लेता हूँ। आपके पास जो वीपीएन होगा आप उसे ओपन कर लेना। अगर आपके पास वीपीएन नहीं है तो आप जस्ट प्ले स्टोर से कोई सा भी वीपीएन को इंस्टॉल कर सकते हो। लाइक यहाँ पे आप वीपीएन सर्च कर दोगे काफ़ी सारे मिल जाएंगे। मैं सुपर को यूज़ कर रहा हूँ, आप भी यूज कर सकते हो। देन आपको अपने capcut को ओपन करना है, मतलब सबसे पहले आपको किसी वीपीएन से कनेक्ट होना है, उसके बाद capcut को ओपन करना है। फिर यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना होगा, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे। देन उसके बाद अपने वीडियो को आप सेलेक्ट कर लेना जिसमें भी आप जस्ट ब्लैक इफेक्ट वाला कलर ग्रेडिंग करना चाहते हो। तो मैं इस वाले वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना, तो आपका जो वीडियो होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, आप देख सकते हो। उसके बाद आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक कर दोगे तो नॉर्मल हो जाएगा, देख पा रहे हो, ठीक है। और आप देख सकते हो हमारा जो वीडियो है वो भी बिल्कुल नॉर्मल है। तो इसे एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने वीडियो के ऊपर क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है। आप देख सकते हो काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलेंगे, इसमें आपको एक एडजस्ट का भी ऑप्शन मिलेगा, तो आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है एडजस्ट के ऊपर। उसके बाद आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन मिलते हैं। आप सबसे पहले सेचुरेशन के ऊपर आना और इसे माइनस में बिल्कुल 50 करना है, मीन्स पूरी तरह से आपको जस्ट ब्लैक कर देना है। उसके बाद आप इसका जो एक्सपोजर है इसे भी थोड़ा सा कम कर देना और ये जो ब्राइटनेस है इसे भी थोड़ा सा कम कर देना। तो आप यहाँ पे देख पाओगे ये जो ब्लैक इफेक्ट है वो अच्छे तरीके से अप्लाई हो चुका है। ओके, बट ये हमारे बॉडी के ऊपर अप्लाई हो गया है जो कि अच्छा नहीं लग रहा है। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे ये एडजस्टमेंट वगैरह कर लेना और इसे ब्लैक में कन्वर्ट कर देना। देन उसके बाद आप इसे डन करना और यहाँ पे बैक करके ये जो ओवरले का ऑप्शन है ना, इसके ऊपर आप क्लिक करना और बिल्कुल स्टार्टिंग में आके जस्ट फिर से ऐड ओवरले के ऊपर क्लिक करके सेम वीडियो को आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो वीडियो आप एडिट कर रहे हो उसी सेम वीडियो को सेलेक्ट करके जस्ट ऐड के ऊपर क्लिक कर देना और कट कर देना। तो आप देख सकते हो ये वाला वीडियो ऐड हो चुका।
अब इसे आप पूरा स्क्रीन में अच्छे तरीके से जस्ट जूम करके एडजस्ट कर देना। फिर यहाँ पे आप स्क्रॉल करोगे तो आपके सामने एक कटआउट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करना और यहाँ पे ये जो रिमूव बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल रहा है ना, इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे एक ये प्रोसेसिंग होगा, आप देख सकते हो ये प्रोसेसिंग हो रहा है। ये प्रोसेसिंग जैसे ही हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, आपका जो वीडियो का बैकग्राउंड है वो रिमूव हो जाएगा एंड आपके वीडियो के ऊपर ये जो डार्क इफेक्ट है या फिर डार्क इफेक्ट वाली कलर ग्रेडिंग है वो अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि यहाँ प्रोसेसिंग हो चुका, मैं डन करके आपको दिखाता हूँ। डन किया, बैक करता हूँ तो आप देख सकते हो हमारे वीडियो के ऊपर बिल्कुल प्रॉपरली ये डार्क इफेक्ट अप्लाई हो चुका है या फिर ये बोलो डार्क इफेक्ट वाली कलर ग्रेडिंग हो चुकी है। अगर आप इसमें चाहो तो कुछ चीज़ें चेंज कर सकते हो, लाइक अपने मेन वीडियो के ऊपर आप क्लिक करना और ये डार्क इफेक्ट को आप थोड़ा बहुत और एडजस्ट कर सकते हो। यहीं पे एडजस्ट वाले ऑप्शन के ऊपर जाके इसे और बेहतर बनाने के लिए ब्राइटनेस वगैरह को थोड़ा और कम कर देना एंड एक्सपोजर को भी यहाँ से थोड़ा बहुत एडजस्ट करके आप कर सकते हो। ठीक है, मेथड मैंने आपको बता दिया, जैसा आपके वीडियो के ऊपर सूटेबल होगा उस तरीके से आप एडजस्टमेंट कर लेना। उसके बाद इसे आपको अपने डिवाइस में सेव करना है, तो जस्ट यहाँ पे आप क्लिक करके सबसे पहले क्वालिटी सेलेक्ट कर लेना, फोर के सेलेक्ट कर लेना सो डेट की वीडियो की क्वालिटी डाउन ना हो। उसके बाद इसके ऊपर क्लिक करके अपने वीडियो को आप सेव कर सकते हो। जस्ट आपको सेव टू डिवाइस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है, देन आपका वीडियो सेव हो जाएगा। सो इस तरीके से करके आप अपने वीडियोस के ऊपर डार्क इफेक्ट अप्लाई कर सकते हो या फिर डार्क कलर ग्रेडिंग कर सकते हो। आई होप आपको हर एक स्टेप पता चल चुका है और अब आप आराम से वीडियो एडिट कर पाओगे। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।